पांच वागया थी आज सांज ना पांच वागया ये चौविस कल्लाक मा गुजरात मा कुल कोविड ना तरणसो चुम्होतेर थ्री सेवन फोर पॉजिटिव केसेज आवया चे दिवस दर्मियान 146 जेटला लोको डिस्चार्ज थया चे अने आनी साथे टोटल करिये तो आप जे कोविड पॉजिटिव हता ट्रीटमेंट लीधी आने डिस्चार्ज थैने घरे साजा थैने घरे पाचा गया चे एवा 1042 लोको जे चे ट्रीटमेंट लाइने साजा थैने आज दिन सुधी घरे गया चे आ चोविस कल्लाक मा जे लोकों ने प्राथमिक रीते कोविड 2019 न अगंभीर बीमारी हती अने इमनी रोग प्रतिकारक शक्ती पन ओचू हुआना कारणे जेमने कोविड नू संक्रमन थयू अने पची इमने सारवार दर्मियान जेमनों दुखद अफसान थयू एवा 24 लोको जे अने आजे जे पॉजिटिव केसस आएवया छे इनू ब्रेक फरी रपीट करूँ पाटन मा एक बनासका अठा साथ महसाना मा एक्विस केस बोटाद त्राण दाहोद एक अरवली एक महिसागर दस देवभूमी द्वार का त्राण एम करीने कुल 300 चुमो तेर केसस आमा महसाना मा पण आजे केसस छे काले सांजे जे कदाच बाहर पांच वागया पची काल सांजनाच छे अबता केसस अने मुट्टा भागना आवा केसस छे के जिया लोको जे अलग-अलग कालनु जे आखु ग्रूप छे एमा लोको थोड़ाक इल्लीगली पन पाचा आवेया ता महसाना मा एकले नसदीक मौलीकपूर करीने गाम छे त्या इमने स्कूल बिल्डिंग मा राखवाम आवी होतू और इमना परिवार जनों इमने खवडावा माटे त्या जता आता अने आ बधी टोटल जे विगत पची इमना टेस्टिंग करता चार माथी त्रोण लोकों ने पॉजिटिव आवेया अने पची परिवार जनों ने पढ जे आ अने आमा फरी स्थानिक लोकों ने पढ अनुरोज छे स्थानिक त्याना परिवार जनों ने पढ भले कोई बाहर थी आव्या होई पढ इमने चवड दिवस माटे बिल्कुल स्ट्रिक्ली आपने क्वारंटीन मा अलगज राखिये तो आ चेप बीजाने न लागे एवी पॉजिटिव आवे आता जेनी अंदर 104 मा काम करता एक नर्स बैन पढ आता बीजा लोकों एवा के दाखला तरी के पोलिस साथे काम करना रेक बैन पची एक पोलिस कॉंस्टिबल ना फामिली एम करता टोटल आ एकविस केस जेटला मैसाणा ना निकड़े आचे पड़ा ब आवे तो एना थी संक्रमन बिलकुल बीजाने न लागे एवी रीते आपने बचावी शक्ये आजे जें बात करी कुल अत्यार सुधी COVID-19 थी जेटला पण लोकों संक्रमित थाया आता अने थाया छे एपाई की टोटल 1042 लोकों आजे इमनू डिस्चार्ज थागियो छे 5428 अने एमा थी 4065 एटले 4065 जेटला लोको स्टेबल छे 31 लोको वेंटिलेटर पर छे अने जे अमना वात करी डिस्चार्ज थेला लोको 1042 छे आजे जे डिस्चार्ज थेया छे एनी पण विगत जोईये अने ते पहला अत्यार सुधी कुल जे आपने टेस्ट करया छे एशी हजार साइट जेटला टेस्ट करया छे 80,060 अने इमा थी पॉजिटिव आवया छे 5,428 पॉजिटिव केसे आवया छे अने जे आजे इटले कि 5 वागया गईकाल सांच थी आजना 5 वागया सुधी 24 लाक मा 5,945,944 आपने टेस्ट गुजरात मा करया छे अने आ शक्ये इटला माटे बने छे कि आपने पूलिंग नी पण पधती एवा विस्तारों मा थी कि ज्यां बहु पॉजिटिविटी नथी एपन आपने करी रहा छे अने आज एक प्रकल्प छे आ एक पधती छे अन्य राष्ट्रों मा इस्रेयल अने घणा बदा अंतर राष्ट्रियास तरया थाई रहू छे आईसी एमारे पण आने फॉलो करवा माटे सजेस्ट कर्यू छे ने घणा राज्यों मा पण थाई रहू छे हवे आजे जे डिस्चार्ज थे ने घरे गया छे एवा लोको अमदाबाद मां 31 लोको सूरत मा 57 57, छोटा उदैपूर मा 4, वडोद्रा मा 4, आनंद मा 3, अर्वली मा 2, वलसाड 2, बोटाद 1, गांधी नगर अने महिसागर बनने मा 1-1 हेम करीने 146 अने जे मा अपणे वाद करी कुल डिस्चार्ज नो आकडो 1042 आजे जे जे विस्तारों मा केसस थेया छे इनी वाद करिये ते पहला गईकाले देवभूमी द्वारका मा पण एक केस पॉजिटिव आवियू आजे सवारे अब अध्धा जिल्लाना कलेक्टर साथे अमारी विडियो कॉन्फरेंस पंठ थाई छे जे नी अंदर जे जे केसस मा पॉजिटिव जे जे विस्तारों मा पॉजिटिव केसस आविया छे एमने तो बिल्कुल स्ट्रिक्ली आपड़े एमना कॉंटाक्ट ट्रे ए उनुँ चेन ने आपने ब्रेक करीशू आन इकरीशक्षू जे विस्तारों मा पॉजिटिव जिल्लामा गांधी नगर मा वटसर आने सेक्टर24 मा थी केसस आविया छे ए विस्तार ना चेटले वटसर नगराने सेक्टर24 पाटण नी अंदर हारीज मा थी बनासकाता मा थर मौलीपूर त्यां जे मेन आ ग्रूप मढ़ियू छे उमेधपूर सुधासना अने उम्री आ बधा विस्तारों मां पॉजटिव केसुज बढ़िया छे देव भूमी द्वारका मां बेट द्वारकानों केस छे अने एक सलायानों पन केस छे आजे त्याना कलेक्टर श्री साते पन डीटेल्ड वाद थाई छे अने बेट द्वारकाने पन बिलकुल कोईने पास होई तो पन इने कंप्लीटली अतियारे बंद करी देवामा आवी छे जे थी के कोई लोकों इमां अन्नेसिसरली आरीते जवानू अने पची संक्रमे थाईने वीजा लोकोंने संक्रमंट कर आवे एना उपर बिलकुल ब्रेक मारवामा आवियू छे अने महिसागरमा पन विसू कडाना खानपूर वीरपूर कडाना खानपूर अने लिम्बोद्रा आ चार विस्तारों छे महिसागरमा तो एनी अंदर पन केसस जोआ माले आचा अने हवे आजे आपने टोटल आयूश पद्धती थी जे उकाडा सम्षम नी वट्टी होमियोपथी नी दवा ये बदू जे आपवाम आवे छे एनी विगत पण आपणे जोईए तो उकाडाना मुट्टा भागे सम्रस्मा पण 631 जेटला पेशन्स जे पॉजिटिव छे एमने पण आ अलग-अलग प्रयोगो बट्टीनी अथ्वा होमियोपथी नी आपवाम आवे छे एज रीते जे आपड़ा पोलिस ना करमियो छे BSF Campus एनी अंदर पण अने एज रीते Health Workers माटे पण एमनी रोग प्रतिकारक शक्ती वधे प्रोफिलाक्सिस मां एमां पण आपवानी एकवात करी छे अने एज रीते दाणी लिम्डा एबधा विस्तारों मा पण स्थानिक लोको ना सहयोग थी 10,000 जेटला डोजस अने एज रीते बहरामपुरा आबधा विस्तारों मा पण आपड़े अलग-अलग टाबलेट्स नूँ पण वितरण जे खास करीने आयूश पद्धती छे एम अने एना माटे बिलकुल एक फोकस्ट डिस्ट्रिब्यूशन अने एमा लोकों नी रोग प्रतिकारक शक्ती वधे एना माटे जे आयूश परंपराना मुझब जे गाइडलाइन्स चे मुझब एक मोटा पाया पर इंप्लिमेंट करवानी पण आपने शरुवात करी छे खा अने खास सर्वेलंस मा पन आपनी बहुझ मुटा प्रमाण मा जे सर्वेलंस नी टीम्स काम करी रही छे आ विस्तारुमा लगबग 1100 उपरांत लोकों आ सर्वेलंस नी कामगिरी मा जोडायला छे मोटा भाग ना ब्रिजस सिवाई के बे ब्रिजस के जेनी अंदर पन मात्र पोलिस औने हेल्थ ना वरकर्ज जैई शके कामगिरी माटे ए सिवाई बाकी बधी जे इस्टरन पार्ट अने जे नदी ना पेला ओर जवा माटे ना ब्रिजस ने पन काले रातरे मोडे रात मन्य मुख्य मंत्री श्री विजय रुपानी साब ना अध्यक्री नी अंदर है amhandi deputy CM थे अंने जे गुर्व राजे मंत्री श्री जाडेजा साब नी पी उपस्ति मत्री श्री जाडेजा साब veget नेक्रो सर्वेलेंस अने एज रीते आब अधी हजी इंटेंस रूथलस कंटेनमेंट एटले बहुच कड़क कंटेनमेंट करवा माटे नूपन नेरने लीदू छे जेनू अमली करण पड़ आजे शरू थाई गियू छे तो फरी आपने बदाने अनुरोद करशू के बिलकुल लॉक्डाउन माँ खास करीने सांजना साथ वागया थी सवारना साथ वागया सुधी जिवारत सरकार नूपन खूप स्ट्रिक्ट अने कड़क आदेश छे एवनू आपने बदा अनुपालन करिये अने साथे साथे आपना बद्धाना मोबाईल्स माँ जे आरोग्य सेतु आप छे यह आपने बद्धा डाउनलोड करिये जे ठीके आपना बद्धा माटे एक खूबत स्मार्ट सुरक्षा कवच उपलब्ध थाई जाए अने आग कर्शू तो चौकस आपने संक्रमित थता आपने घड़ू एना दीधे फाइदो थशे कवच माशे नमस्कार गुजरात में कल शाम के पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तक कुल जो पॉजिटिव केसिस कोविट ट्वेंटी नाइटीन के आए हैं तीनसो चुमोतर 374 और आज 146 जितने लोग बिलकुल उनकी जो इलाज थी चिकीटसा थी सफलता पूर्वक पूर्ण करके ये लोग अपने घर वापस गए हैं और अगर इस अंक को जोड़ा जाए अभी तक के जितने लोग डिस्चार्ज हो गए हमने हजार का अंक उसे क्रॉस कर लिया है एक हजार 42 जितने लोग 1042 जितने लोग बिलकुल साजा होके ठीक होके घर वापस चले गए हैं और जो आज कोविड की ट्रीटमेंट के दर्ब्यान जो दुखद अफसान हुए हैं उसमें चार ऐसे लोग हैं जिनका प्राथमिक मृतियू का कारण कोविड 2019 कह सकते हैं लेकिन 24 ऐसे लोग हैं कि जिनको पहले से और गंभीर अन्य बीमारी थी और कोविड का भी संक्रमन क्योंकि उनकी रोग प्रतिकारक शक्ती कम थी इस कंडिशन की वजह से और उनको कोविड का संक्रमन लगके वो भी एक सेकंडरी कॉस अफ डेथ यानि के मृतियू का एक अ सूरत में 25, गांधी नगर 3, पाटन 1, बनास काठा 7, मैसाना में एक्विस, बोटा 3, दाहोद 1, अरवली 1, महिसागर 10, देव भूमी द्वारका 3, ऐसे करके 300 चुमोतर जितने केसे हमारे पॉसिटिव आए हैं और अभी जो एक्टिव केसे हैं उसमें से 4,065 ऐसे लोग हैं और 31 ऐसे लोग हैं जो वेंटिलेटर पर हैं और जैसे कहा गया है 1,042 ऐसे लोग हैं जो बिलकुल डिस्चार्ज होके वापस घर चले गए हैं अभी तक के जो कुल टेस्ट हुए हमारे 80,060 ऐशी 1,000, 80,000, 60 जितने टेस्ट हुए हैं और आज के दिन में 5,944 केसे हमने टे उडर करेंगे कि आपके विस्तार में, गा Young में या Municipal शहरी इलाकों में भी अगर बाहar से कोई भी आते हैं तो हम सब का एक फरज बनता है हमारे परिवार जनों भी अगर ऐसे भार से आते हैं तो उनको बिलकुल हमें सब को को बना है कि कॉरंटीन में रखा जाए जिस से के उनकी संक्रमन उनके अगर उनको संक्रमन हुआ हो तो और लोगों को बिलकुल ना लगे और ये जहां-जहां इसमें जरा भी तूटी रहती है तो संक्रमन फैला जाता है से हमने देखा भी है और सबसे अनुरोद करेंगे कि इसमें पूरी सहायता दें आज दो और बात कहना च मिलेगा फिर से सबसे अनुरोध है कि जितने भी लोग पॉजिटिव हैं कॉन्टाक्ट्स हैं और अन्य, सामान्य, नागरीक सभी इसको डाउनलोड करें तो बहतर और बहुत ही उत्तम उम्दा हमें सब को लाब मिलेगा कवच जहां तक आयुश के उपचार का सवाल है हमारे जितने भी सम्रस हॉस्टल में जो कोविट के पॉजिटिव केसिज हैं उन में से भी 671 जितने लोगों की समती लेके उनको काउंसलिंग करके उनकी पसंदकी के मुताबिक उन्हें या तो आयुरवेद या फिर होमियोपथी के जो ट्रीटमेंट है जो दवाई है रोग प्र साथ के नजदीक उन्हें भी आना पड़ता है तो ऐसे लोगों को भी खास करके बीएसेफ में जितने हैं पुलिस के फंक्शनरीज ग्यारा सो जितने फामिलीज में भी हमने इस तरह से आयुश के जो दवाई हैं इससे उनकी रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़े इसके लिए क बहुत ही बड़े पैमाने में इसको डिस्रिब्यूट करने का काम किया है अमदाबाद में दानी लिम्डा के विस्तार में भी वहां के जो स्थानिक दाता हैं जैसे जगदीश भाई दोशी उनके सहयोग थी से होमियोपथी के टैबलेट्स और वैसे ही बैरामपूरा में भ दानी लिम्डा में भी चार हजार जितने और जमालपूर के विस्तार में भी तीन हजार जितने टैबलेट्स का वितरन वाकिस्थानिक लोगों को भी साथ में रखके उनकी भी एक कॉंट्रिब्यूशन के साथ ये बहुत ही अच्छी तरह से हमारी टीम कर रही है तो आप साथ वर्ष की उमर के आयू से भी हम लोग जो बड़े हों हमें भी अपनी सुरक्षा कवच बनाए रखना है और खास करके जितने भी लोग को मॉर्बिड हो हमें भी अपनी सुरक्षा कवच बनाए रखनी है जिससे कि हम संक्रमित न हों नमस्कार English Rupak good evening between 5 p.m. yesterday and 5 p.m. today in the course of the last 24 hours before 5 p.m. today we've had in all 374 positive cases of COVID-19 in Gujarat we've had as many as 146 people who have got discharged in these 24 hours and if we take the cumulative number of people who have got discharged after being successfully treated for covid 2019 the number has crossed the thousand mark and we have 1042 people who have got discharged after successfully getting their treatment at the covid hospitals or at the care centers we've had four instances of people who in the course of their treatment due to covid 2019 have had their unfortunate death with covid 2019 as the primary cause of death in addition there have been 24 other people who had serious comorbidities already there these were underlying conditions and they also contracted the infection of covid 2019 and also unfortunately died in these 24 hours if we look at the breakup of cases amdabad has about 274 cases varodra and surat both have 25 and mehsana has had 21 cases devbhumi dwarka has had three cases and mahisagar 10 the rest of the districts have single digit cases out of the active patients today we have 4065 who are stable and there are 31 on ventilators we've been able to carry out five thousand nine hundred and forty four tests today and the total tally of tests that we have done for covid 2019 has gone up to eighty thousand and sixty eighty zero six zero is the total number of tests and today as many as five thousand nine hundred and forty four tests have been done this has been possible with a technique called pooling which icmr has also been promoting and which many countries across the world too it's a very innovative technique and we also want to specially again appeal to all of you that you need to specially take care of those members of the family who may be elderly those who are below five years of age pregnant women as also those who have serious comorbidities including high sugar blood pressure hypertension kidney diseases heart diseases tuberculosis and other conditions if we take care of these and ring fence them we can ensure that the mortality is kept as low as possible additionally we are also strongly recommending we strongly recommend that those of us who have faith and believe in the ayush guidelines and the ayush systems of indian traditional systems of medicine we could take advantage of these guidelines and really take all these prophylactic measures to boost our immunity for example in these samras hostel where there are positive patients of covid 2019 being treated these are those which are asymptomatic or very very mildly symptomatic now in this case with their consent and with proper counseling we've had as many as 671 of these patients who have opted for the ayush line of prophylactic treatment to boost their immunity to be able to fight any infection including covid 2019 so this has been possible similarly for the functionaries who are involved in a lot of work related to covid surveillance and so on we've had as many as 101 100 families of the bsf who have been administered these ayush prophylactic immunoboosting medicines such as arsenicum album 30 potency or samsambatti and this is also giving us good results and our ayush team is working very hard on this additionally in the hot spot contained the the containment zone areas of amdabad we're also today actively we have distributed in all about 17 000 doses of these ayurvedic medicines or homeopathic medicines to ensure that the prophylactic and immunity status of all these people in the affected area gets improved we do request all of you each one of you to download the arogya setu app and if you do this if each one of us does this we can have a very protective ring of safety around us we would know the minute there is somebody who's in the infected list coming close to us we would get into we would get immediately a beep which would create an alarm for us and the other request to all of us is that we must keep sipping hot water through the day and take what is known as golden milk which is basically warm or hot milk with turmeric these simple traditional practices will also help boost our immunity and ensure that we don't get infected with kovid 20 19. you you you